हलो एव्रिवान वेलकम टू दे लर्निंग प्लैटर सी एस आज हम बात करेंगे राजस्तान में जो वेकेंसी आउट होने वाली है सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर और बेसी कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की उसके बारे में तो देखिए यहां पे अभी फॉर्म्स आउ 10,000 पोस्ट हैं और इन दोनों की पोस्ट भी अराउंड 10,000 पोस्ट होंगी तो देखिए इसके लिए फॉर्म्स अभी आउट नहीं हूँ है लेकिन एक नोटिफिकेशन आया है सेवन्थ जैनुरी को जो है इलिजिबिलिटी और से रिलेटेड तो इसे देखिए हमें क्लिय हो जाएगा कौन-कौन किस पोस्ट के लिए लिजिबल होगा और क्या सेलेबस रहेगा दोनों के लिए ही सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए और बेसी कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए तो देख लेते सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए कौन-क निर्ट देम znajdu is in electronics and communication टब भी आप eligible है डॉर उप यह आप ट्रीकल measuring और साथ की साथ Electrical and electronics engineering ऑसके बाद है Electronics & Telecommunication Engineering & Electronics & Instrumentation Engineering आपने 911 में से किसी भी %, में किया है कोई भी specialization था तो आप इस पोश्ट के लिएयकर सकेंगे साथ के साथ अगर आपने MSC किया हुआ है Computer Science में या Information Technology में तो भी आप eligible रहेंगे और साथ में Masters in Computer Application या आपके पास है B-Level या C-Level course तो भी आप eligible रहेंगे ठीके Next आपके पास आजाता है Basic Computer Instructor तो देखिए यहाँ पर क्या है आपका Graduation होना चाहिए साथ में A-Level या PG-DCA होगा तो भी चलेगा साथ की साथ Bachelor's आपको चाहिए B-E या B-Tech Computer Science में होगा या IT में होगा E-C-E में होगा Electrical में होगा Electrical and Electronics में होगा Electronic Instrumentation and Control में होगा तब भी आप क्या रहेंगे इलिजिबल रहेंगे तो साथ की साथ B-E-C अगर होगा Computer Science में या IT में तब भी आप इस पोस्ट के लिए Apply कर पाएंगे और अगर आपने B-C-E किया हुआ है कहीं से भी किसी भी उनिवर्सटी से इंडिया की तो भी आप eligible रहेंगे तो यहाँ पे आप B-C-E अगर किया हुआ है B-E-C किया हुआ है B-Tec किया हुआ है B-E किया हुआ है यह ग्राजुएशन और साथ में आपने यह कोर्स किया हुआ है A-Level और P-G-D-C तब भी आप eligible होगे Basic Computer Instructor के लिए तो यह थी हमारी Eligibility इन दोनों पोस्ट के लिए साथ में देख लेते है इसमें syllabus क्या रहता है क्या pattern रहता है तो देखें Senior Computer Instructor के लिए अगर हम देखें तो दो पेपर्स रहेंगे दोनों ही पोस्ट के लिए दो पेपर्स रहेंगे Paper 1 and Paper 2 syllabus थोड़ा different है Paper 1 को almost similar है Paper 2 में थोड़ा सा different है तो देखें दो पेपर्स रहते है Paper 1 and Paper 2 तू पेपर्स होंगे आपके और दोनों ही पेपर्स आपके रहेंगे 100 मार्क के और दोनों ही पेपर्स रहेंगे 2 आस के तो multiple choice type questions होते हैं लेकिन यहां पे आपको यह ध्यान रखने negative marking रहती है तो देखें यहां पे आपके पास रहेंगे 100 questions Paper 1 में जो multiple choice type question होंगे और उसका syllabus क्या रहेगा देखें दो चीज़ें हैं यहां पर Art and Culture, History, Geography, Journal, Science and Current Affairs of Rajasthan तो सारा उससे related आजाएगा उस state से related है then हमारे पास है journal ability उसमें logical reasoning and analytical reasoning and then decision making and problem solving journal mental ability, basic numeracy and then data interpretation तो यह सभी चीज़ें आएँगी यह सब topics आएँगे देखें इसमें level mentioned है 10th level तक के आएँगे तो यह topics रहेंगे paper 1 में और साथ की साथ देख लेते हैं paper 2 में क्या रहेगा paper 2 भी आपका 100 marks करेगा और 2 hours करेगा और 100 MCQs होंगे उसमें भी negative marking आपकी paper 2 में भी रहेगी तो देखें इसमें क्या-क्या रहेंगे आपके subjects सबसे पहले आएगा इसमें pedagogy then mental ability और आप देख पारे हैं यहाँपे different topics हैं after that आपके subjects रहेंगे computer science के computer science में सबसे पहले हमारे पास रहेगा fundamental of computers यहाँपे basic आजाएगा number system, arithmetic operations introduction to various categories of computer language and then functional details of input and output devices उसके बाद रहेगा programming fundamentals यहाँपे C, C++, Java, .NET and artificial intelligence से related आजाएगा machine learning, python then हमारे पास आजाता है object oriented programming using C++ and java तो देखिए यहाँपे सारे oops के concept रहेंगे then data structures and algorithms यहाँपे data structures है complete और sorting and searching है उसके बाद algorithm में आजाएगे different categories of algorithms and complexity रहेगी algorithms की then हमारे पास है digital logic systems यहाँपे boolean expressions रहेंगे के maps and logic families, combinational logic design and sequential system design रहेंगे इसके बाद रहेगा computer organization and architecture यहाँपे one newman architecture रहेगा साथ में registers, micro operations और memory organization से related सारा computer organization and architecture का पाट रहेगा then operating systems तो operating systems में जितना भी से लेवस रहते हैं almost सारे जो भी functions और operating system के वो cover किये जा रहे हैं then हमारे पास है database management systems तो देखे इसमें ER model and normalization, indexing, transaction processing, rdbms तो कोई ऐसा topic नहीं है इसमें जो आपने graduation और post-graduation में study किया हो और इसमें ना दिया जा रहा हो एक दो topics होंगे automata and all ठीक है ना कुछ एक दो topics रहे होंगे जो नहीं होंगे otherwise जितने भी subjects graduation post-graduation में study किये almost सारे इंक्लूड किये होंगे तो देखे इस software engineering रहेगा उसमें भी आपके पास SDLC की जितनी भी life phases है then testing से related then project management उसके बाद data and computer networks सारा networking से related आ जाएगा उसके बाद देखें network security इसमें भी सारा advanced दिया हुआ है यहां पे सारा DES, AES, RSA, सब ही algorithms पूछे हुए symmetric and asymmetric algorithms और साथ में firewalls, virus सब चीजें included है next is basics of communication तो यहां पे आपका जो networking में communication की basics पढ़ते हैं तो वो सब चीजें भी आ जाएंगी तो यह पूरा यह आपका network से related हो जाएंगे यह three units यहां पे दिये हुआ है तो देखें यह तीनों ही units network से related हो गए then हमारे पास है web development यहां html, css, php, javascript, xml सब चीजें आ जाएंगी web development में तो यह पेपर 2 का syllabus रहेगा इस नियर computer instructor के लिए तो जो पेपर 2 है basic computer instructor के लिए उसमें comparatively syllabus कम है तो देखे paper 1 में यह basic computer instructor के लिए scheme and syllabus paper 1 के लिए similar ही रहेगा hundred questions है two hours के हैं और साथ के साथ multiple choice type questions रहेंगे और देखे paper 1 का जो syllabus है वो क्या है similar है ठीक है जो भी आपका था उसमें senior computer instructor में वही basic computer instructor में है ठीक है बिल्कुल syllabus क्या है same है ठीक है difference कहां आएगा paper 2 में आएगा negative marking आपकी यहां पर भी रहेगी दोनों ही papers में ठीक है basic वाले में भी रहेगी तो देखे यहां पे जो syllabus है पेड़गोगी और mental ability सेम रहेगा साथ में जो सब्जेक्ट्स हैं यहां पर देख पारें आप महां पर टोटल हमारे सब्जेक्ट्स है 14 ठीक है यहां पर senior computer instructor में देखे यह 16 है तो अगर पेड़गोगी और mental ability को छोड़ दें तो टोटल 14 सब्जेक्ट्स बनते हैं लेकिन यहां पर सब्जेक्ट्स भी अगर हम देखे तो थोड़ा कम है तो यहां पर आपके पास है computer fundamentals of computer then data processing आ गया यहां पर आपके पास ms word excel powerpoint and access आ गया यहां पर साथ में programming fundamentals same रहेगा data structures and algorithms भी वही same रहेगा बस algorithms नहीं आएगा यहां पर ठीक है यहां पर algorithms अलग से नहीं दिया जिसमें different categories of algorithms हम study करते हैं then हमारे पास आ गया computer organization and operating system ठीक है यहां पर computer organization और operating system इन्होंने merge कर दिया वहां पर अलग अलग था साथ में digital वाला पार्ट अलग था और computer organization का अलग था देन हमारे पास है computer communication and network concepts तो यहां पर basic network concepts दिये गए हैं and then network security में देखिए यहां पर वाइरस and firewall वह सब चीज़ें बेसिक चीज़ें हैं ठीक है वह सब algorithms नहीं है जो हम पढ़ते हैं asymmetric and symmetric algorithms वो सब algorithms यहां नहीं पूछे गए हैं then dbms है ठीक है यहां पर no seql and rdbms or overview वो सब चीज़ें दी हुए है and then system analysis and design ठीक है तो यह वाला topic अपका उसमें नहीं है यहां पर include किया हुए system analysis and design then internet of things and its application ठीक है तो यह भी trending topic है internet of things यह यहां पर दिया गया है उसमें नहीं दिया ठीक है वहां पर web development भी है यहां पर internet of things और उसकी applications जिसमें XML HTML और introduction to e-commerce इंक्लूड किया हुए तो question लगबग आप लगा लीजिए कि अगर एक topic छोटा सा भी mention कर दी है तो उससे भी related question वो पूछ सकते हैं तो आपको accordingly prepare करने exam के लिए यह syllabus दे दिया डिटेल्ट कहीं बार होता है हमारे पास exam के लिए syllabus नहीं होता ठीक है तो रैंडम ली कुछ भी study कर रहे होते हैं तो इन्होंने forms आउट करने से पहले ही syllabus आउट कर दिया है तो आप लोग उसके according prepare कर सकते हैं start कर सकते हैं अपनी preparations तो यह आपका syllabus रहेगा और साथ के साथ eligibility check कर ली हमने so that's all for this video thank you so much